तो वेलकर टू जैन्टुटोज इडिए जैन्टुटोज ओन लाइन क्लासेश फॉर फिजिक्स कमेस्ट्री में तुड़े वी आर क्लास 12 केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तुवल्थ क्लास में हम लोग पढ़ रहे हैं वीडियो नंबर क्या है थर्टीन चल रहा है सॉलिशन चैप्टर है क्लास 12 चल लोग इचला क्लास में बता दिये थे कि वेंट हो फैक्टर क्या होता है क्लिए रहे हैं इसारा कोशन बहुत से बना दिये थे तो कुछ दोचार टोपिक है जिसको जल्दे ली बटाते हैं आपको सबसे पदे तो आते हैं हैं हैंडी हैंडी लो क्या होता है तो देखें कोई लिक्वीड में गैस जो घुलता है बहुत ही जिये एक लिटर सुलुटर मास डियोल्ब जितना जदा प्रेशर होता है उस पे डिपेंड करता है बस सिम्पल सा लो है अभिण प्रेश कोषिन टूइटिस प्रेशर वह कोषचे अग तो यह में दा मास ओफ गैस डिजोल्ड घुलता है डिजोल मनब क्या घुलना कौन खुलता है दा मास ओफ गैस डिजोल्ड इन ए लिक्वीड पर लिटर एक लिटर लेना है इज क्या होगा डिरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स वाट प्रेसर जितना ज्यादा प्रेसर होगा गैस का उसमें उतना ज्यादा मास हुलेगा इस बात को सबसे पहले हैंडरी नहीं बताया था इसका नाम पढ़िए हैंडरी लो the mass of gas dissolved in a liquid per liter is directly proportional to its pressure mass of gas depend करता है pressure पे depend करता है जिसे बोलेंगे यहाँ पे किसी gas का एक liter solution लिए है ठीक है एक liter लिए है pressure यहाँ पे 1 atm है फिर यहाँ पर भी एक liter solution लिए है किसी gas का pressure mallet 2 atm है तो gas का जो pressure है यहाँ पे कम है तो mass भी gas का जो घूले का वो क्या होगा कम होगा pressure यहाँ पे बढ़ा के जादा कर दिये 2 atm कर दिये pressure थोड़ा बढ़ा के क्या कर दिये 2 atm कर दिये तो mass of gas जो घूलेगा वो भी क्या होगा जादा होगा तो mass of gas per liter जो घूलता है वो depend करता है उसका pressure पर depend करता है So the mass of gas dissolved is directly proportional to its pressure बस इतना सा हैंडरी लो और इसका huge कहा है था बहुत सा huge है पढ़ लिजगा एक लिख दे रहे है use the carbonic gas carbonic gas is dissolved in cold drinks by this low Henry low को use करके ही cold ring में हम लोग gas सको घुला सकते हैं तो यह था Henry low understood Rolls low पढ़ रहे है Henry low पढ़ लिए Colligative property बता दिए event of factors से बता दिए कोई doubt नहीं हो रहा होगा आईए और एक दो question बहुते हैं आपको तो आईए और एक छोड़ा और question क्या होता है isotonic solution isotonic solution किसे बहुते हैं दो solution का अगर same temperature में same concentration same concentration यह भी 2 by 3 M है और यह भी 2 by 3 M है भले यह solution SCL है यह H2SO4 है temperature fix 25 degree में लिए कोई भी टेप्चर लिए अगर दोनों का same concentration यह same cosmetic pressure तब यह दोनों solution क्या कराते हैं isotonic solution करते हैं करते हैं the two solutions having same क्या हो concentration समान concentration हो या मोलारिटी बोलिए नॉर्मालिटी बोलिए ओस्मोटिक प्रेशर बोलिए अट एक गीभन टेंप्रेचर कोई गीभन टेंप्रेचर में the two solutions having same concentration concentration क्या होता है मोलारिटी नॉर्मालिटी ओस्मोटिक प्रेशर अट एक गीभन टेंप्रेचर अगर same होता है then the solution then the solutions are cold क्या बोलते हैं इसको मलग isotonic solution बोलते हैं the two solution having same concentration like molality normality osmotic pressure अट एक गीभन टेंप्रेचर तो दो solution का same concentration होता है इसका मोलारिटी किता है 2 by 3 इसका भी molality क्या है 2 by 3 solution हो रहा है यह स्टल है तो ऐसा solution को बोलते है isotonic solution के लिए same concentration तो बोलते है isotonic तो यह जोनों solution क्या कहलाएंगे isotonic solution कहलाएंगे understood बच्चों समझे में रहा है सब कुछ क्या क्या पढ़ा दिये Henry लोग क्या होता है isotonic solution क्या होता है बता दिये वीडियो को पॉस्ट करके not करिये तिस तरह से क्या है isotonic solution बता दिये के लिए रहे है अब आईए hypertonic and hypotonic नाम से answer देखिए hypertonic ज़्यादा दो solution जिसे इसका aim by 10 SCL है और यह suppose aim by 5 SCL है इसका molarity 1 by 10 मतलब 0.1 इसका molarity 1 by 5 मतलब 0.2 जिसका ज़्यादा होता है is called hypertonic solution जिसका concentration कम है कम concentration वाला को क्या बोलते हैं लोग hypotonic solution अड़ श्टूड यह सब टर्म है यूज होगा कभी-कभी one marks में आला आता कोन solution hyper है कोन है hypotonic तो the solution which has relatively मैं तुल्ला करते हैं रिलेटिबली वाड यूज कर रहे हैं relatively low कम हो क्या concentration is called concentration में कुछ भी हो सकता है molarity normality molality कुछ भी हो is called क्या बोलते हैं लोग hypotonic solution and which have relatively low sorry low sorry high concentration थोड़ा सा ज्यादा concentration हो the solution which have relatively high concentration थोड़ा ज्यादा concentration हो is called क्या बोलते हैं उसका हम लोग क्या बोलते हैं students hyper tonic solution यह सब question one mark में आ सकता है तो दो solution कुछ भी हो अलग अलग हो एक hyper होगा और एक hypo होगा hyper किसको बोलते हैं जिसमें concentration ज्यादा हो जिसमें कम होता है उसको क्या बोलते हैं hypotonic solution बोलते हैं तो इन सब बात को note की जो और बता रहे आपको hypotonic क्या है hypotonic क्या है ideal solution क्या है non-ideal solution क्या है पहले ही discuss कर चुके है और इसके पहले Henry law आएए एक topic और देखिए isopistic solution किसको बोलते हैं isopistic दो solution जिसका same हो अगर दो solution का vapor pressure क्या हो same हो दो solution का vapor pressure अगर same होगा तो ये दोनो solution क्या कहला है ISO मतलब same pystic solution कहलाता है जैसे बोलेंगे इसका vapor pressure P is equal to 200 mmHg है at 25 degree Celsius में अगर इसका भी vapor pressure क्या हो 200 mmHg अलग solution है ये solution अलग है suppose इसमे यूरिया घुला हुआ है इसमे गुलुकोज घुला हुआ है तो इसका vapor pressure 200 mmHg है at कितना में 25 degree same temperature में अगर same vapor pressure होता है तो दोनों solution को क्या बोलेंगे हम लोग isopastic solution the solution the two solution having same vapor pressure the two solution having same vapor pressure दोनों का vapor pressure same हो at a given temperature at a given temperature is cold क्या बोलते है इसका में लोग isopastic solution तो ये दोनों solution का अगर vapor pressure same है तो क्या बोलेंगे ये isopastic solution है understood समझ में रहा है इदम अच्छा से कोई doubt नहीं हो रहा है not कर लेजे वीडियो पहुच करके not कर लेजे तो होते हैं पढ़ते हैं अब azotrops क्या होते हैं azotrops अगर the mixture of liquid 2 या 2 से अधिक अलग अलग तरह के liquid को क्या किजे अलग अलग liquid को mix कर दीजे boil करे at constant temperature मनला इसका जो temperature है boiling point और इसका जो temperature है boiling point का उसी temperature में अगर mixture बनाने के बाद भी वो अगर boil करते हैं है कि नहीं अगर वो boil करते हैं या same फे बेपर का रूप में आ जाते हैं अगर same temperature में दोनो liquid अपना constant temperature से जिसे L1 है L2 है L1 अगर 100 degree Celsius इसका boiling point है और L2 का boiling point माल जो 120 degree Celsius है दोनों को mix करने से अगर दोनो constant temperature में माल लिज्जे की 110 degree में दोनों अगर वेपर का फेज बनना चाहते हूं वेज बनते हूं स्वरी वेपर फेज वेपर के अवस्था में आते हूं या same boiling point होता है अगर दोनो liquid को मिलाने से same boiling point हो रहा है तो ये दोनो liquid क्या कहलाएंगे का mixture agiotrops कहलाएगा agiotrop mixture है जब दो liquid को mix करते हैं at constant temperature है के नहीं तो अगर उनका composition liquid हो या वेपर हो same temperature में अगर ये उबलेगा जिसे अपने उबलता है 100 degree में अपने उबलता है 120 मिला दिये तो 110 में अगर constant temperature में दोनो liquid अगर उबलता है या constant temperature में दोनो वेपर बलता है तब उसको बोलते हैं agiotrops understood इसको भी note कर लीजे तिस तरह से solution के बारे में जितना भी possible जानकारी है आपको दे दिये सारे फर्मूला जो जो यूज होगा एक बार हम फिर से एक जगा लिख ले रहे हैं जिससे कि आपको कोई doubt नहीं हो clear है तो इस बात को वीडियो को पहुँच करके note कर लीजे वीडियो को पहुँच करके अगर 10 से multiply कीजेगा तो वो क्या हो जाता है यादा G by L G by L को अगर हम लोग molecular weight से divide कर देजेगा तो molarity होता है molarity क्या होता है number of gram mole per liter या क्या होता है WB by MB into BB liter में होना चाहिए उसके बाद हम लोग पढ़े थे क्या होता है normality number of gram equivalent number of gram equivalent per liter पूरा फर्मूला यूज होगा है कि नहीं molarity को अगर N से multiply कीजेगा तो normality molarity निकाला तो normality को number of hydrogen से divide कर दीजे clear है उसके बाद molality पढ़े थे number of gram mole of solute per kg of solvent या इसको WB by MB into WA से भी लिख सकते है ये kg में होना चाहिए इसलिए इसको thousand से multiply कर लीजिएगा clear है अगर D अगर density है density is equal to mass by weight होता है mass by volume होता है तो अगर अगर निकालना है molarity तो अगर इसको निकालना है तो molarity और molality में एक relation आया था बहुत important relation है molarity को अगर आप molality को molarity निकालना है तो D से क्या कर दीजे multiply कर दीजे density से multiply कीजेगा तो क्या हो जाएगा molarity becomes molarity कैसे यादा दिखा है आपको यादा है molarity क्या था weight by molecular weight into volume था clear है small molarity क्या था molality weight by molecular weight into क्या था WA था WA को क्या लिख सकते हैं लोग WA को density को क्या लिख सकते हैं density into क्या लिख सकते हैं volume molality wb by mb into density into क्या volume तो इससे ये वाला क्या बन जाएगा small m का value capital m by d सब discuss कर चुके इसे formula बनते जा रहा है तो आपस में sub relation बन गया m is equal to small m d किस पे किस पे percentage उसके बाद g by l molality normality सब में temperature से क्या होता है फर्क पड़ता है temperature जादा होगा तो ये सब क्या होता है increase कर सकते molality small m पे temperature का कोई फर्क नहीं पड़ता है उसके बाद हम लोग आ गये थे vapor pressure p equal to क्या होता है p degree x से p of b निकालना है तो क्या होगा p degree x b ये किसके लिए होता है volatile solute and solvent b और a दोनों क्या हो volatile अगर non volatile रहेगा तो क्या होता है p equal to क्या होता है p degree x से dp का विलू क्या निकालना है p degree minus p relative lowering of vapor pressure निकालना है तो p degree minus p degree करते हैं तो क्या होता है x b ये सब पढ़ चुके थे फिर हम लोग पढ़े थे क्या elevation in अगर आपको formula याद रहेगा तो आराम से कर सकते kb into m delta tb kb into m का भी लोग क्या number of gram mole per kg of solvent ऐसे भी कर सकते हैं या kb into n number of gram mole को wb by mb into wa into 1000 से भी कर सकते हैं तिये है elevation in boiling point और elevation in boiling point final temperature minus initial temperature final जादा होता है initial कम होता है ऐसे भी निकाल सकते हैं तो ये था vapor pressure का फर्मूला ये है elevation in boiling point के लिए आप वीडियो को पाउच करके लिख लीजिए एक जगा लिख लीजिए याद रहना चाहिए बस एक दोगा फर्मूला लिखते हैं chapter खतम करने वाले हैं और से ही होता ह delta tf is equal to क्या होता है kf into morality या kf into wb by mb into w a into क्या होता है thousand या kf into m को लिख सतनमर अप ग्राम मोल पर kg of solvent ये कोई भी फर्मूला यूच कीजे एकदम आपको अराम से बना सकते हैं फिर πाई पढ़े थे osmotic pressure क्या होता है mrt या pi is equal to number of gram mole per liter into rt के लिए रहे हैं इससे निकाल सकते हैं या wb by mb into brt ये सब है osmotic pressure का फर्मूला और i निकालना है weight of factor ये क्या है ratio of qualitative property है कि नहीं कितना molecule बाद में हुआ by कितना molecule पहले था इसको ऐसे बुचते है number of particles after dissociation या association by number of particles before dissociation association clear है उसके बाद हम बताए थे कि अगर dissociation होता है तो i ka value one से ज़्यादा होगा और अगर association होता है तो i ka value one से होता कम qualitative property क्या होता है increase कर जाता है और qualitative property decrease कर जाता है तो इतना चीज solution के बारे लिए एक एक चीज बता दिया आपको rolls लोबी याद कर लिए हेंडरी लोबी याद कर लिए एजोट्रोप्स क्या है आइसोपास्टिक आइसोटोनिक हाइपर टोनिक हाइपो टोनिक उसके पहले मोल फ्रेक्शन का भी फर्मूला याद कर लिए एक से प्लस एकस बी इक्वल टू वान मोलालिटी सब चीज बता दिये तीस तरह से आपको हम अपसे मिलेंगे नया चेप्टर लेके और वो होगा केमिकल काइनेटिक्स बहुत इजी चेप्टर है बहुत इंट्रेस्टिंग चेप्टर है कल्कुलेशन्स भरे हुए हैं बहुत मज़ा आएगा तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में